हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं बनाने वाली हूँ मंगोड़ी की सब्जी। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और साथ ही सेहत के लिए काफ़ी हेल्दी भी होता है। मंगोड़ी मूंग दाल से बनाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी मूंग वड़ी। यहाँ पे इसमें मेथी के जो पत्ते हैं उसे काट कर डाला गया है। बारीक काट के मेथी के पत्ते डालकर इसे सुखाकर बनाया गया है। तो इसे हम मेथोरी भी कहते हैं, बहुत से लोग मूंग वड़ी कहते हैं। तो आप इस तरह से 100 ग्राम के करीब मूंग वड़ी ले लीजिए। और साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी हरे मटर, दो छोटे कटे हुए आलू, बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च, धनिया की पत्ती, अदरक लहसुन पेस्ट और ये कुछ मसाले लिए हैं, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, मेथी दाना और जीरा। हमें ये दो मसाले नहीं चाहिए, राई और अजवाइन जो रखा है। और यहाँ पे मैंने लिया है नमक, नमक स्वाद अनुसार ले। आधा कटोरी टमाटर का पेस्ट, प्याज का पेस्ट आधा कटोरी। और इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है सरसों का तेल। सरसों के तेल में सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। देखिए ये सारे जो सामग्री हैं वो इस तरह से मैंने यहाँ पे रखा है, आप देख सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो यहाँ पे मैंने पैन में थोड़ा सा सरसों का तेल डाल के जो मूंग वड़ी है वो डाल दिया था और साथ ही धीरे धीरे हमें इसे लाल होने तक पका लेना है। जो इसका कलर है अच्छे से देखिए इस तरह से लाल हो जाना चाहिए और जो मुंगेड़ी है अच्छे से लाल हो गई है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ कटोरी में। उसके बाद में हम इसमें थोड़ा सा तेल डाल लेते हैं। यहाँ पे मैं दो बड़े चम्मच तेल डाल रही हूँ। और उसके बाद में हम इसमें डालेंगे मेथी दाना और जीरा आधा छोटा चम्मच और इसे अच्छे से लाल होने देना है। उसके बाद हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्चें अब इसे भी हमें अच्छे से लाल होने तक चला लेना है। देखिए जो प्याज है अच्छे से लाल हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे डालकर भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो लहसुन और अदरक का कच्चापन है वो अच्छे से चला जाए। और इसके बाद हम डालेंगे प्याज का पेस्ट और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। चलिए फ्रेंड्स, जो सूखे मसाले हैं उसे भी हम डाल लेते हैं इसमें। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला। सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है हमें। देखिए काफ़ी जो अच्छा कलर मसाले में आ चुका है। अब इसमें डालना है टोमेटो का पेस्ट, टमाटर का पेस्ट सॉरी, और इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। दो से तीन मिनट तक जो सारे मसाले हैं अच्छे से पक जाना चाहिए। ये देखिए जो मसाला है काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है और पक चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे सब्जियां। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ आलू, मटर और ये जो मैंने मेथरी को फ्राई करके लिया था उसे भी डाल देना है इसमें। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद में हमें डालना है पानी। तो यहाँ पे मैं दो बड़े गिलास पानी डाल रही हूँ क्योंकि मुंगेरी जो है वो फूलने के बाद में बड़ी हो जाती है और काफ़ी टाइम तक इसे पकाना पड़ता है। आप चाहे तो इस सब्जी को कुकर में भी बना सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाएगा। ये देखिए मैंने दो गिलास पानी डाल दिया। अब डालेंगे नमक स्वादानुसार। नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एक उबाल आने के बाद में गैस को मीडियम करके हमें इसे ढककर कम से कम 20 से 25 मिनट तक पकने देना है। और उसके बाद में जो सब्जी हमारी तैयार हो जाएगी। अभी देखिए मुंगड़ी का जो साइज है बड़ा होने लगा है और ये अच्छे से पक जाना चाहिए। उसके बाद जो हमारी जो सब्जी है वो तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये देखिए 20 मिनट हो चुके हैं और जो सब्जी है काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। और जो ये मूंग वड़ी है देखिए साइज में दुगनी हो गई है। आप हाथ से इस तरह से इसे देख सकते हैं। और साथ ही हम इसमें गार्निश करेंगे हरा धनिया का। प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिए recipe, आपको ज़रूर पसंद आएगी। Thank you.